नमस्कार दोस्तों, varicocele की समस्या एक ऐसी समस्या है जो शुरुआती दौर में किसी को आम तौर पर पता नहीं चल पाती है और जब तक इसका पता चलता है तब तक ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी होती है, यानी इसका ग्रेड थ्री या ग्रेड फोर तक इसी सिचुएशन पहुंच चुकी होती है। और आम तौर पर इसके अगर हम लक्षणों की बात करें यानी साइन एंड symptoms कि किस तरीके से एक व्यक्ति समय रहते ये पहचान सकता है, स्पेशली अगर मैं बात करूं कि एक लड़का, एक पुरुष समय रहते ये कैसे पहचाने कि उसको कहीं varicocele की समस्या तो नहीं है। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो मैं आज आपको कुछ ऐसे लक्षण बताऊंगा जिनकी हेल्प से आप ये जान सकते हो कि कहीं varicocele की समस्या तो नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं वो कौन से लक्षण हैं जो आमतौर पर varicocele की समस्या में एक पुरुष को देखने को मिलते हैं। varicocele की समस्या आमतौर पर होती क्या है, अगर आप ये समझ गए तो इसके साइन एंड symptoms यानी इसके लक्षण भी आपको आसानी से समझ आ जाएंगे और आप जान पाएंगे कि आपको ये दिक्कत है या नहीं। असल में varicocele की दिक्कत क्या होती है कि जो हमारी बॉडी में ब्लड फ्लो हो रहा है, स्पेशली अगर मैं बात करूं जब नीचे यानी टेस्टिकल से ब्लड ऊपर की तरफ आता है, वहां पर वेन्स के अंदर या आर्टरीज के अंदर जो वॉल्व लगे होते हैं, जब वो वॉल्व अपना काम करना बंद कर देते हैं तो ब्लड फ्लो प्रॉपर नहीं हो पाता है और ब्लड नीचे की तरफ इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। जब आप खुद सोचिए कि ब्लड नीचे की तरफ इकट्ठा होना शुरू होगा तो पहला साइन एंड सिम्टम हमें क्या देखने को मिलेगा कि जो वेन्स हैं यानी जो नसें हैं, जब आप अपने टेस्टिकल्स को टच करोगे, फील करोगे तो आपको अपनी नसें फूली हुई यानी सूजी हुई महसूस होंगी या मोटी मोटी महसूस होंगी, या आप ऐसा मान सकते हैं कि कुछ नॉट यानी गांठ सा आपको महसूस होगा। अगर आपको अपने टेस्टिकल्स को टच करने में, फील करने में ऐसा महसूस हो रहा है तो ये पहला साइन एंड सिम्टम होता है varicocele की समस्या का। इसी के साथ साथ अगर हम और इसके साइन एंड symptoms को समझने की बात करें तो आम तौर पर हम देखते हैं कि जो पुरुष के टेस्टिकल्स होते हैं यानी जो अंडकोश होते हैं वो नॉर्मली सेम लेवल के होते हैं, बट अगर आपके ये अंडकोश यानी टेस्टिकल्स ऊपर नीचे हो जाते हैं तो ये भी एक साइन एंड सिम्टम है varicocele का। जी हाँ, आप अपने टेस्टिकल्स को देखिए, अगर आपका एक टेस्टिकल नीचे की तरफ लटक रहा है और एक थोड़ा सा ऊपर की तरफ है यानी छोटे बड़े हैं, तो ये भी साइन एंड सिम्टम होता है varicocele का। इसको बोला जाता है हैंगिंग प्रॉब्लम। इन दो साइन एंड सिम्टम के बाद अगर हम बात करते हैं तीसरे साइन की तो वो होता है पेन। जी हाँ, अगर आपको अपने टेस्टिकल्स में यानी अंडकोश में दर्द महसूस होता है, दो तीन घंटे वो दर्द बना रहता है, उसके बाद अपने आप ठीक हो जाता है, तो हमें लगता है ऐसे ही हुआ होगा और उसके बाद ठीक हो गया, लेकिन ये साफ साफ लक्षण है आपके varicocele का।
इवन कई पेशेंट्स में ये भी देखने को मिलता है कि जो पेन है वो उनका पेट से लेके नीचे की तरफ होता है और अगर ये पेन आपको तीन से चार या छः घंटे तक लगातार बना रहता है, कई दिनों तक बना रहता है, तो ये भी एक लक्षण होता है varicocele की समस्या का। सो आमतौर पर हमें ये लक्षण देखने को मिलते हैं और अगर आपको ऐसा लग रहा है, आपको ये लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो आपको एक छोटा सा काम करना है, आपको अपना एक अल्ट्रासाउंड कराना है। जब आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो आपको कंफर्म हो जाता है कि आपको varicocele की समस्या है या नहीं, क्योंकि हमारे बहुत सारे पेशेंट जिनको ये समस्या है, जब उन्हें पता लगा तो वो पैनिक हो जाते हैं, वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। यहाँ पर खास तौर पर आपको ध्यान रखना है कि जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर आपको एक चीज़ एडवाइस करेगा, that is surgery. लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, भारत होम्योपैथी के बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको बिना किसी सर्जरी के, बिना किसी ऑपरेशन के, बिना किसी चीरफाड़ के अपनी समस्या में हंड्रेड परसेंट रिलीफ मिला है। जी हाँ, ये मैं नहीं कह रहा, आप मेरे चैनल पर विजिट करें, वीडियोस देखें, मैंने वहां पर हमारे पेशेंट की आफ्टर और बिफोर दोनों की रिपोर्ट यानी बिल्कुल सबूत सामने आपके रखे हैं। जब आप खुद देखेंगे आप जान पाएंगे। तो varicocele की समस्या कोई ऐसी नहीं है कि ठीक नहीं होगी, लाइफ खराब हो गई। ये एक ऐसी समस्या है जो आमतौर पर आजकल पुरुषों में देखने को मिलती है, लेकिन इसका इलाज संभव है, वो भी बिना किसी सर्जरी या बिना किसी ऑपरेशन के। कैसे, ये डिटेल में जानने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके भारत होम्योपैथी के डॉक्टर से बात कर सकते हैं, अपनी समस्या का समाधान जान सकते हैं। या फिर अगर आपके मन में कोई और सवाल अभी भी है तो आप उसे कमेंट के माध्यम से भी हमसे पूछ सकते हैं। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो इसे लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसी और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।